सितामडी जिले के बद नहात आना छेत्र के पांच माइल उप मन्यू स्कूल के सामने बेख़ौफ अपराधियों ने घर में घुस कर पति और पत्नी को गोली मार दी इस घर्टना में पत्नी की मौत हो गई है मृत्का के पहचान गायतरी देवी की रूप में हुई जबकि उसके पति का नाम श्री नारायन साह है जिनकी स्थिती गंभीर बताई जा रही है उसे शहर के एक नीजिय स्पताल में भरती कराया गया है घर्टना के बाद आक्रोशित लोगों ने सडक जाम कर दिया है और पुलीस प्रशासन के खिलाफ नारिवाजी कर रहे हैं लोग इस मामले में शामिल अपराधियों के गिरफतारी की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं सुचना के बाद मौके पर पुलीस मामले की छनबिन में जुटी हुई है हत्या क कारणों के बारे में कोई खुलासा नहीं हुआ है पती पतनी को गोली मानने की घटना के बाद लाके में दहशत का माहौल कायम है मृतिका गायत्री देवी की शब को पुलीस ने कबदे मिले कर पोस्ट मॉटरम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है हत्या की वरदात होने क के बाद लोग पुलीस प्रिशासन के खिलाब जम कर नारेवाजी कर रहे हैं बता जा रहा है कि बाइक सवार हतियार से लैश बदमाशों ने इस वरदात को अंजाम दिया है कहां पे गोली लगा था गोली कहां पे लगा गए ता पत्नी को लगा था इनलों का दुकान कहां पे चलता था किसस्का दुकान था अब कौन हुए उनके सारो है क्या नाम हुआ हुआ है जै किस्वर साथ